कि आप लोगों ने देखा कि पैसे बॉयस में अपनको प्रब्लम आती है तो सामध मेरे झाल से आपको जो इसे बनते हैं किस तरीके से आपको तो वह सब आपकी समझ में आया होता है basically मैंने बदाय था कि cable तीन question ऐसे है याने एक तो वह है जो subject का काम करता है और एक वह है और वह है जो direct object बनता है और एक वह है जो indirect object बनता है तो इन तीन के अलाबा बादमाती में आपको कोई problem नहीं हैंगी चलिए start करते हैं पहले पैसे boys किस तरीके से question यानि interrogative में किस तरीके से काम करते हैं वो देखना है तो जैसे मैंने आपको first of all समझाया था yes no type interrogative तो पहले अपन yes no type interrogative का पैसे boys किस तरीके से बनाते हैं मेरे ख्याल से जातर लोगों को इस type के interrogative में कोई problem नहीं होगी तो देखिए किस तरीके से आपने करना हैं यहां आपको basically साथ पता होगा कि केवल inversion करना होता है जैसे जब भी आपको helping word sentence में subject से पहले मिलती है अगर आपको helping word subject से पहले मिलती है तब आप समझ लें कि यह yes no type का interrogative है लेकिन interrogative अगर आप देख रहे हैं तो सबसे बड़ा काम यह जो आपको देखना है कि last में जाके question mark आपको जरूर मिलेगा तो यह तो question mark से समझ जाई है फिर उसके बाद आपको क्या देख रहे हैं कि यह कि स्टैक का interrogative है तो यदि आपको subject से पहले helping work मिलता है जैसा कि मैंने आपको सारी helping work clear कराई है do-dutch, is-m-r, was-work, has-m, यह सारी तो वो जो मिलती है अगर आपको subject से पहले मिलती है तो ऐसी condition में आप किस तरीके से बनाएंगे same वही चीज है first of all आपने क्या करना होता है कि object को subject बनाना होता है लेकिन देखिए जब तक आपकी practice अच्छी नहीं है तब तक आप हर बार process करिए कुछ लोगों को problem होती है कि हमें object ठीक से निकालना नहीं आ रहा बहुत से लोगों को ये problem आती है कि object सही से समझ में नहीं आ रहा तो एक तो आप अपने तरीके को देखिए first of all आपने subject देखा subject के बाद बर्व देखी और उसके बाद object तो ये तरीका सही है कि बर्व के बाद में object आता है यहां बर्व क्या है आपकी need इसके बाद जो आएगा वो object आएगा दूसरी की आपने क्या देखनी होती है कि अगर आपको हाँ ऐसा हो जाता है कि कभी-कभी बर्व के बाद में कोई preposition आता है तो ऐसी condition के लिए मैं आपको दूसरी बाद बता रहा हूँ कि अगर आप इस बर्व से प्रश्म करेंगे वही मैंने आपको बताया थे आपको कीन प्रश्म करने है एक तो क्या और एक किसे कौन तो subject के लिए करते हैं अगर आपको object सही से निकालना है तो आप अपनी बर्व से प्रश्म करेंगे क्या और किसे जैसे या need मतलब होता है आवश्चक्ता होना क्या आवश्चक्ता है तो वह आपको answer मिलेगा एक प्रश्म क्या के answer में जो भी मिलेगा वो बस्तू होगी नर्जीब होगा किसे के answer में जो भी मिलेगा वो व्यक्ती होगा मतलब जीवित होगा तो इस तरीके से बड़े आसानी से आपको जो object है उसे पहँचान सकते हैं एक बार आपने object को अपनी तरीके से identify कर लिया तब आपनी क्या करना हैं कि जो object आपने पहँचाना है आप उसे आगे ले लीजिए तो आपने एपन को आगे लेगे इस नए object और tense के according tense आपका क्या है present indefinite do or does अब आप याद करिए कि do or does का चार्ड मैंने आपको बनावाय था passive का helping word का उसमें do or does का b form क्या था तो do or does का b form था आपके लिए is mr इतनी तो आपको यहाँ a pen के according is mr में से कोई रखनी है तो a pen चूंकि आपका कैसा हो गया singular हो गया इसलिए आप is mr में से रखेंगे तो is रखेंगे clear हो गया लेकिन चूंकि आपका जो active voice है वो interrogative है तो आपको passive voice भी कैसा बनाना होगा yes no type interrogative भी बनाना होगा इसका मतलब आपने भी helping word का inversion करना है मतलब helping word को subject से पहले लेना यह आपका object था पड़ आपने passive voice का ऐसे subject बनाया subject से पहले आपने helping word लगानी है तो age लग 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 यह होगया आपका age которое इसके बाद क्या करना है rule यही चलेगा सबसे पहले आपने क्या subject लगा लिया helping word उसके पहले आपकी करना है main word to main word आपकी need है आपने need की third form करनी है third form के लिए आपको यह जरूरी है कि यह आपको या तो प्रैक्टिस बहुत अच्छी करें तो उससे भी आपको दीमे-दीमे के लिए हो जाएंगे या आप इनके लिए थोड़ी सी मैनत कर लें इन्हें लर्न करना पड़ेगा इसके बाद आपका क्या हो गया सबजेक्ट हो गया, बर्व हो गई अब आपने क्या करना है, अबजेक्ट रखना है तो बर्व के बाद अबजेक्ट रखेंगे तो जो यहाँ सबजेक्ट होगा सबजेक्ट यहाँ क्या है, डज ही यह आपका सबजेक्ट था इस subject को by plus object में आप change कर देंगे तो इसके लिए आप by लगाएंगे और इसके बाद ही का जो object है उसको भी चार्ज में लेखिए यह होता है और जो question mark जियों करके आप लगा देंगे तो इस तरीके से जो yes no type interrogative होते हैं उस type के interrogative और affirmative नहीं कोई अंतर नहीं केवल yes no type interrogative जो होते हैं उनमें subject और helping वरू का inversion हो जाता है यह आप उसमें पलट जाती है तो जिस तरीके से interrogative आपका tense में जैसे आपने पढ़ाता है active voice में जो पढ़ाता है वही आपको यहां करना है यानि इस type के interrogative में कोई change नहीं होगा चलिए एक दो example में आपको और समझाता हूँ जिससे आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा यह देखिए इस ही writing a letter पहला काम आपने क्या करना है कुश्चन माग दिख गया फिर यह देखिए कि किस type का है helping वर पहले है yes no type हो गया अब आपने देख रहा ही कि object क्या है तो अपनी जो बर्व है write मैं चाल लिए बर्व write है write से आप प्रशन किये write मतलब लिखना इससे आप प्रशन करिए क्या लिखा जो आपको answer मिलेगा क्या से नहीं मिले तो किसे करिए ठीक है दोनों में से किसी ने किसी का answer आपको मिलेगा तो क्या लिखा इसके answer में आपको मिला a letter यह object हो गया आपने इस object को आगे लेना है subject बनाना है यहाँ क्योंकि noun होती है मैंने बतायता तो उसमें कोई change नहीं आता तो a letter का a letter ही आएगा इस नए subject और इस tense के according आपने helping बफ लगा नहीं है नए subject singular है और helping बफ आपकी क्या है agent अब आप अपने चार्ट में जाके देखिए कि इजिका मैंने जब passive voice में B form लिखाया था तब क्या लिखाया था is being, m being, r being एक बात यहाँ और समझने वाली है देखिए जो मेरा लिखाने का तरीका है वो यह था is m r plus b यह जो plus करके लिखा रहाता है इसका ऐसा नहीं है कि यह कोई session का काम है, ऐसा नहीं है plus being का मतलब होता है कि जब भी आपने note भी अगर लगानी है तब आप note कहा लेंगे, इस से plus वाले place पे आपने note लेनी है is not being होगा, m not being होगा r not being होगा यह आपने अगर inversion करना है तब आपने क्या करना है कि आप इस MR को आगे लेंगे being अपने list बना रहे है तो यह plug लगाने का यह तरीका होता है कि यह आपकी मेन helping वर्ग है और यह supporting वर्ग है तो supporting वर्ग जिस जगह पे है आप उसे उसी जगह पे रहने दीजिए आगे पीछे करने का काम है तो केवल किसको करीगे मेन को यह नहीं इस MR को तो inversion अगर आप करेंगे तो किसका करेंगे इस MR का न कि लीन का यह गलती नहीं करते हैं कि आप पूरा का पूरा देगे जैसे सामाने बात में क्या होता है कि A letter के बाद affirmative में हम क्या करते हैं कि A letter के बाद पूरा का पूरा इजबीन आता है समझे affirmative में हम क्या करते हैं कि एजबीन यहां लगा अगर affirmative होता तो बट interrogative है आपने inversion करना है तब आप ऐसा नहीं कर सकते कि इजबीन को पूरा उठा कर आगे लिया ठीक है मैं छोटी छोटी बातों को भी आपको इसलिए क्लियर करा रहा हूँ कि कभी आपके दिमाग में कोई confusion नहीं आए तो वो मैंने आपको बता है कि हमें किस तरीके से लिखाया है EJMR प्लस नहीं अब आपकी समझ में आएगा कि इस प्लस का कितना काम है इस प्लस का ये काम है कि आप इससे पहले जो ये रखी EJMR इन तीनों का inversion कर सकते है तो आपने इजु को आगी लेना है ये हो गया तो इज अलेटर बी अब ये आपका क्या लग गया सबजेक्ट लग गया और हेल्पिंग वर्व लग गई सबजेक्ट और हेल्पिंग वर्व के बाद आपने क्या लगाना है में वर्व में वर्व आपके पास क्या है राइट राइट का आप क्या करेंगे थार्ड लिखेंगे तो राइट का थार्ड लिटन होता है से इसके बाद आपने क्या करना है कि जो आपके पास subject होगा आप उस subject को by plus object में मतल देंगे, subject आपके पास क्या है, he, आप इसे क्या करेंगे by, और he का object आप फिर से chart में देखिए क्या लिखायाता है तो वो हो जाएगा by इस तरीके से मुझे नहीं लगता कि आपको कोई problem है हाँ, ये जो helping word का मैंने बताया, plus वाला जो तरीका ये आप उस सम्में देखिए जैसे हैज और M में लिखाया है मैंने हैज, have उत plus दी तो वहाँ भी आपने inversion करना है not लेना है, वो plus की जगे से करना है plus से पहले-पहले का जो है उसका inversion कर लीजिए not भी रगाना है, तो has not भी have not भी ठीक, इसी तरीके से bad being, warming में भी करना है ठीक, इसी तरीके से आपने head being में भी करना है will be or self you में भी आपने will object, self plus भी लिखाया है ठीक है, तो वो जो चीज़े वो आपको देखते चलने हैं कि किस तरीके से आप इसमें plus का use कर रही है तो मेरे ख्याल से yes no type interrogative में किस तरीके से passive boys में बदला जाता है कोई ज़्यादा परेशानी वाली बात नहीं सामाने सी बाते हैं, जिस तरीके से आप सामाने बातों को करते हैं उसी तरीके से आप इनको करेंगे कोई भी किसी भी तरीके की problem आपकी रहनी नहीं चाहिए आपका ये main channel है आप इसे यानि आपको कोई तर दूसरा description में भी देखिए आपको description में आपको सारी चीज़ां मिलेगी मेरा होग्दे से केबाद आपका एक selection होना है किसी भी तरीके से कोई भी छोटी मोटी चीज़ा है वो आपसे चूटनी नहीं चाहिए इस बजाए से बिल्कुल सुरू से लेके बताया जाता है चलिए एक sentence और देख लिए उससे आपको और अच्छा लगेगा जैसे ठीक है फर्स्ट आप आप में मैंने बताया है क्या लेगना है कुश्षन मार्क इंटेरोगेटेव हो गया काईसे है हेल्पिंग वर्व है पहले आई है यह सुनो टाइब हो गया कुश्षन करिए अपनी बर्व से प्लेग खेलना क्या खेला अमैच आप इसे आ लिए हेल्पिंग वर्व आप लगानी है inversion करना है तो पहले आप देखिए कि helping बर्व आपके पास है क्या तो यह helping बर्व आपके पास क्या has been और have been यानि has have plus been plus से पहले का inversion होगा तब आप has have का inversion करेंगे image की according अगर आप देखेंगे तो has आएगा इसका मतलब आपने has का inversion करना है आगे लेना है क्योंकि अगर affirmative होता तो has been यहाँ आथा इसमेंसे has आगे चला गया bean अपने प्लेस पे बना रहा तो यह हो गया has a match been इसके बाद आपने क्या करना है main बर्व का third बढ़ी आए third लगी है कोई problem नहीं तो यह हो गया आपका has a match been played यानि subject हो गया helping बर्व हो गई main बर्व हो गई अब क्या करना है buy plus object आपके पास subject क्या है दे आपने दे को क्या करना है buy plus object मतलब buy दे दे को चार्ट में जाकर देखिए तो वहाँ आपको इसका object मिलेगा then तो इस तरीके से yes no type के interrogative होते हैं उनके passive में इसके बाद आपको जड़ुदत क्या है कि आपको कोई book मिलती है तो आप समें लगाईए क्योंकि अभी मैंने कोई special rule नहीं बताया सामाने जी बातें बतारा है तो इस तरीके से पहले आप इनको अच्छा करिए मजबूद करिए क्योंकि special rule आने बादी है उससे पहले आप passive boys पर अच्छी command कर लीजी चलिए यहां से आपको दूसरी चीज़ देखनी है double interrogative तो यह आपका yes no type interrogative हो गया तीन sentence मुझे लगता है कि आपको अच्छे से समझ में आया होगा फिर अगर किसी भी प्रकार का sentence आपके लिए problem करेगा उससे पहले में आपको उसका solution है जो बता हूँ यह देखते रहिए description को देखते रहिए लेकि कभी कभी ऐसा हो जाता है कि जो description में मैं आपको exercise देता हूँ या written material देता हूँ उसमें थादा time लड़ियाता है तो एक बार आप अगर वीडियो देख लेते हैं तो उसके एक दिन के बाद भी अगर आप देखेंगे description में आके तब आपको link मिलता है तो ऐसा न सोचें कि description में link आया ही नहीं है link आपका जरूर आएगा आज नहीं आएगा तो एक दिन के बाद आज आएगा सुन्जारा है कि नहीं तो उसको देखते हैं चलिए next देखते हैं अपन double interrogative double interrogative कह लें या कुछ लोग इनको interrogative with question word भी कहते हैं किसी भी तरीके के नाम से लें यानि ये वो interrogative होंगे जिनमे question word सबसे पहले आपको मिलेगा अभी क्या मिलना था helping word अब आपने क्या मिलना है कि question word आपको सबसे पहले मिलेगा इनमें भी मैंने जैसे आपको पता है कि पिसले वीडियो में मैंने आपको पता है कि जो problem बाली बात है वो केबल तीन में आती है तीन कौन-कौन से एक तो वो question word जो subject का का काम करता है एक वो question word जो object का काम करता है क्कौन'M correct object और एक वो question word जो indirect object का का काम करता है प혜ले इन तीन में problem आनी है तो क्यों नहीं हम पहले इन तीन को इदेख लें बातोबन है कि चीज़ें easy है तो यह अच्छे से प्यार आए क्योंकि पैसे बोईज में क्या करना होता है कि object को subject बनाना होता है ठीक है और ये object का ही काम करेगा तो पहले अपन इसी से देखते हैं क्योंकि यहांचे आपकी starting होनी है यानि आपको पहले यह समझा दिया गया था कि what किस तरीके से sentence में आता है चलिए आज मैं आपके लिए एक और sentence दे रहा हूँ sentence आपके पास what is your seed cooking ठीक है इसमें पहले ये कोसिस करिए कि ये जो चीज आई है ये question वाट जो आया है ये कैसे आया है पहले इस पर दिमाग लगाजी अगर आपने एक दिन दो दिन इस पर थोड़ा सा time खर्च कर लिया तो विश्वास मानिए आपके पैसे boys में कोई problem नहीं आने पैसे boys English का काफी easy chapter है लेकिन कुछ लोगों को ये परिशान करता है केवल इसी की बज़े से सबसे पहले मैंने बताया कि आपको क्या देखना है कि ये आया किस तरीके से यानि sentence में क्या हुआ होगा कि जिसकी बज़े से ये आया है तो उसके लिए मैं आपको बता दूँ sentence था आपका इसको अलग करिए पहले आप इसे देखिए ये ये affirmative sentence था आपका C is cooking the food हिंदी में देखिए इसको क्या था वह खाना पका रही ये था मैंने आपको दिया कि इस sentence को आपको हिंदी में इंटेरोगेटिव बना दीजिए क्या कुछ लोग बड़ी ज़्दी में उत्तर दे देंगे बन गया लोग क्या हुआ थाना पका रही है लेकिन ये क्या से क्यों नहीं हुआ क्योंकि जब आप इसे इंटेरोगेटिव बनाएंगे तब आप क्या करेंगे इसको इंग्लिस में ट्रांसलेट करेंगे तो इसके लिए तो helping word पहले लगा देंगे agency cooking ये लगा देंगे तो यहां तो कहीं भी इस what का using नहीं हुआ मैं क्या कह रहा हूँ कि इस sentence को interrogative बनाएए what से तो ये सही answer नहीं हुआ जो आपने बनाया ये तो इसका yes no type interrogative बना दिया आपने तो आपको जब इसको what से interrogative बनाना है तब आपने क्या करना होगा पहले इसकी verb से पूछना होगा क्या जो answer मिलेगा आप उसे हटा कर उसकी जगे पे इसे रखेंगी इसका verb से आप रिसमे करिए क्या पका रही है आपको answer मिलेगा खाना आपने इस खाना को अटाना है और उसकी जगे पे क्या लगाना खाना क्या था sentence का यह object था यानि object को अटा करके उसकी जगे पे क्या लगता है तब आपका जो sentence हो जाएगा वो क्या हो जाएगा वो हर क्या पका रही है ठीके अब आप इसको English में translate करेंगे तब इसका क्या बनेगा What is C cooking यह बनेगा यही तो वो बात है इससे आपको यह समझना है कि sentence में What जब आता है तो किस तरीके से आता है तो पहले तो जो वोट के बारे में जो थोड़ी दूए इस बाते हैं कि जब हम वोट का यूज़ करते हैं तो पहली बात तो इसका यूज़ निर्जीव के लिए किया जाता है यह बात आपको अच्छे से याद रखनी है कि आपने वोट का यूज़ करना है तो वोट का यूज़ किया जाता है निर्जीव नाउन के लिए बात आरी समझ में दूसरी बात वोट का यूज़ अगर हम जीवित के लिए करते हैं यानि वोट का यूज़ अगर हम व्यक्ति के लिए करते हैं तो ऐसी कंडिशन में भी व्यक्ति का या तो पद या पेशावत आया जाता है न की व्यक्ति के लिए तो ये तीन बातें आपको वोट से सम्मन में बहुत अच्छे से दिमाग में रखनी है कि first of all तो ये कि what का यूज़ ये किया जाता है वो निर्जी के लिए किया जाता है पहली बात जैसे हैं खाने के लिए हुआ दूसरी बात आपको ये करनी है कि जब वोट का यूज़ व्यक्ति के लिए किया जाता है जैसे आपने का जो what is he ये इसका मदलब क्या है, वह क्या है इसका मदलब आपने उससे क्या पूछा कि उसलिए आपने उसका पत्द यह उसकी पूस्ट पूछी What are you? यह सहुझ मैं आयकर नहीं? तो इसका मदलब आप यह पूछ रहे हैं कि आप क्या हो आपका पत्द क्या है मातारी समझ में तो इस तरीके से पहले आपने ये समझना है कि what होता क्या है तो what का use निर्जीब के लिए किया जाता है निर्जीब नाउन के लिए दूसरा अगर व्यक्ति के लिए भी किया जाता है तो ऐसी कंडिशन में इससे या तो बद या पेसा बताया जाता है तो इस तरीके से मेरे खाल से आपको समझ में आगया होगा कि what sentence में object होता है अब जब आप इसका passive बनाएंगे इतना पूरा अटा देता हूँ क्योंकि आपकी समझ में आगया होगा कि what किस तरीके से आता है तो एक तो यह दिमाग में अच्छे असे बिठा लीजिए कि जब what sentence में आया है तो यह object के रूप में आया है अब आपने क्या करना है कि sentence को start करते समया आप क्या देखेंगे पैसे boys में कि first of all तो आपने object को ही देखना है लेकिन sentence आपका बर्व पर ही finish हो रहा है तो इसलिए इसमें problem आती है कि बर्व के बाद आपको object मिलता नहीं है तो कुछ लोग तो तुक्का मारते है कि चल्दो C को ले दो याद यही कर्म होगा कुछ लोग यह असोसते हैं कि यार उसमें कुछ कर्म नहीं है क्योंकि यही object है अब आप इसको क्या समझ के रखेंगे कि यह आपने subject लगा लिए अच्छे से दिमाग लगाई है कि आपको किस तरीके से इसको solve करना है आपने यह subject लगा लिए after subject, please use helping work sentence आपका क्या कह रहा है इसका मतलब इसका जो पैसे बनता है इसका बना देती है तो what singular है ऐसी condition में इसके लिए क्या रखेगा ही subject हो गया after subject आपने helping verb लगा लिए इसके बाद आप क्या लगाएंगी main verb लगाएंगी main verb आपके पास क्या है cook cook का third करना है इसके बाद आपने का करना है यह main verb भी हो गई अब आपने लगाना है object तो जो आपके पास subject होगा आप उस subject को by plus object कर देंगे तो यह हो जाएगा सी का जाके चार्ट में देखिए पाईगा ठीक है तो यह हो गया आपका what is being cooked by her अगर आप इस तरीके से what को solve करेंगे तो मुझे नहीं लगता कि कईभी problem आएगी क्योंकि यह आपने systematic तरीके से चलाया है हाँ कभी कभी आप तुक्ता मागए अगर चीए डूडेंगे तो आपको कुछी मिलेगा भी नहीं और कहीं न कहीं से आपकी गलती हो जाएगी चैब एक दो sentence all देखि जिससे आपको और अच्छे से समझ में आएगा कि आपको what किस तरीके से solve करना है हाँ लेकिन what के बारे में बस यह जरूर रखिए कि sentence से question करेंगे तब ही आपको समझ में आएगा sentence है आपका वह मुझे हिंदी पढ़ाता मैंने आपको बोला कि आप इसे interrogative करिए क्या से पढ़ाना से पूचिए क्या पढ़ाता है आपको उत्तर मिला हिंदी आप इंदी की रग़े पे क्या लगा दीजी answer क्या बनेगा वह मुझे क्या पढ़ाता है इसमें पढ़ाना से दूसरी चीज पूचिए किसे पढ़ाता है तो उत्तर क्या मिलेगा मुझे यह भी object है double object है sentence में मैंने क्या बताया था कि sentence में double object भी होता है double object अगर होता है तो यह जो निर्जीव करमें इसको आप बोलते हैं direct object यह जीवित करमें इसको बोलते हैं आप indirect object ठीक है तो इसमें indirect object मुझे है और जो direct object है वो क्या है अब आप क्लिक आगया कि आप इसको English में translate करिए आपने से English में translate किया तो क्या बनेगा पढ़ाता है present indefinite है what इसके according subject आपका वहव है present indefinite में ही के according अगर आप verb लगाएंगे तो do or judgment से डज लगेगी तो डज लगाएंगे इसके बाद आपने क्या करना है subject लगाना है तो वो ही हो गया इसके बाद आपने क्या करना है main verb लगाना है तो पढ़ाना हो गया teach इसके बाद आपने क्या करना है object लगाना है तो वो मुझे क्या पढ़ाता है इसका उत्तर तो वो आई गया एक object तो आगी आगिया, दूसरा किसे बढ़ाता है मुझे, तो दूसरा है तो ये पीछे जाए जैसा कि मैंने active voice यानि time and tense में बताया था कि जब जीवित कर्म को यहाँ आप यह समझते हैं indirect object बर्व के तरंत बाद रखा जाता है तो ऐसी इस्तिधी में उसके लिए to लगाने की आवश्यक्ता नहीं होती है active voice लेकिन जब इसी चीज़ को passive voice में किया जाता है तब आपको यह इसके लिए to लगाने की आवश्यक्ता होती है अब आप इसको passive में बदलें तो पहले तो आपको यह समझ में आना चाहिए कि यह जो what आया वो क्या हुआ direct object है चलो मैं अब इस सब को अठा देता हूँ sentence direct आपको यह मिलता है ऐसे मैंने समझा दिया आपकी समझ में आ गए दोनों कर्मा आप आगे ले करके किसको परता बनाएंगे दोनों object तो आगे आनी सकते अब what के question बाइड है यह पीछे जाएगा नहीं तब आपने क्या करना है कि आपने उसको नहीं लेना था आपको what से ही sentence को बनाना था तब आप चलिए what से बनाएए ये कि ये आपके लिए object अब क्या हो गया सब्चे बस ये समझ के रखिये जिसने भी ये सोच के रखा है उसकी गलती नहीं होगी जिसने ये सोच के रखा है ये रखना यहीं है लेकिन बस के बनापकी सोच का फर्क है अगर आपने इसे कुशन वर्ड सोच के रखा है तो गलती होगी अगर आपने इसे subject सोच के रखा है तो गलती नहीं होगी what हो गया इसके बाद आप helping वर्ब लगाएंगे डज लगाए इसका पैसे भी जेमार में बनेगा ये जो ठीक है बहुत सिंगूलर होता है teach के बाद आप क्या करेंगे third लगाएंगे teach का तो क्या हो जाएगा taught मैंने बताया कि अगर जीवित कर्म indirect object को पैसे boys में क्रिया के बाद रखना है तब आपने उसके लिए to का यूज करना subject हो गया helping work हो गई main work हो गई कितना easy है क्योंकि आपके अगर base के लिए तो ऐसी condition में आप इसे systematic बनाएंगे आपके कोई problem नहीं लेकिन जिन लोगों का फुड़ा सा base में problem होता है वो क्या कर देते हैं चलो हमने cushion bird लगा लिया अब ढूरते हैं कि object क्या है object मिलिया इसको भी आगे ले लिया अब यह ढून रहे हैं कि I care उसार helping verb लगाएंगे तो him लग गई चलो ठीक है इसके बाद teach का third लगा दिया तो tot लग गया अब क्या करना है by him लग रहा है कि बिल्कुल सही हो गया तो इस तरीके से अगर आप करेंगे तो यह आपकी गल्ती हो जाएगी तब आपने इस तरीके से नहीं करना है चलिए अब आपको एक दू सेंटेंस और बताता हूँ जिससे आपकी समझ में आएगा कि आपको और किस तरीके से करना है बेस किलियर होगा तो आप कही न कही से चीज़े निकाल लेंगे अगर आपका वो गिलियर नहीं होगा तो हर बार एक नहीं सेंटेंस में आपको लगेगा कि कोई न कोई एक नहा रूम ले वट ड़िससीता डू तो मेक यू सो एंग्री पहले सेंटेंस को अच्छे से पढ़िए एक्टिब बोई इसमें सारी चीज़े पहचानी है क्या क्या लगा है वट कुश्चन बर्ड है अब्जेक्ट है हेल्पिंग बर्व है सब्जेक्ट है मेन बर्व प्लस इंफिनिटिव लगा हुआ है यानि जब दूसरी क्रिया लगाई आती है तो उसे पहली क्रिया के बाद इंफिनिटिव के रूप मे लगते हैं तो यह तू प्लस इंफिन हो गया तू में यह मेन बर्व है इसके बाद यह आपका अब्जेक्ट हो गया और यह अधर वर्ट हो गया सब्जेक्ट हो गया मांग ली बता दिया इसके बाद आपने क्या चيहीए सब्जेक्ट हो गया main verb चाहिए, main verb देखे, main verb क्या है do, आपने इसका third लगाना है done main verb की आपके क्या चाहिए कि जो infinitive जिस तरीके से लगा होता है आप उसे passive voice में भी वैसे लगा देंगे तो to main इसके बाद क्या चाहिए अभी आपका subject हो गया helping verb हो गई, main verb हो गई इसके बाद आपने क्या करना है, में इनकर्ट के आद अबजेक्ट लगा जाता है, औबजेक्ट आपका डाइज जीवित आ रहा है, जीवित को पैसे को इसमें to लगा गा रखते हैं, to you इसके बाद जो यह यहां रखे हैं, वो ऐसे के ऐसे रखे हैं, so angry इसके बाद सब्जेक्ट को by plus object करेंगे, तो by, सब्जेक्ट के आपका क्या था, सीता, तो यह आगे सीता, तो यह हो गया, what is done to make you so angry by सीता, इस तरीके से आपको इनके करके सिस्टमेंटिक चीह चलानी है, जिससे आपको समझने आए कि real में हो क्या राए, what से सम्दित आपको अगर कोई problem आती है, तो आप जरूर कमेंट करिए, वैसे मुझे नहीं लगता कि अब आपको कोई problem आएगी, लेकिन आप चीजें, मतलब sentence से मांगिए, जैसे मैं मांग रहा हूँ, यानि सबसे पहले मुझे sentence से मांगाई कि मुझे question, मतलब object दीजिए, मैंने object मांगा, what हो मैंने आपको मांगा, मतलब sentence से मांगे कि helping word, तो sentence की helping word आपको बताएगी, कि ये लगा, helping word के बाद मुझे लगाना है main word, तो आप sentence की main word से इसका third करिए, main word के बाद मुझे क्या चाहिए object, तो sentence का subject है, उसे object बनाएगी, तो इस तरीके से आप एकिक करके चीजें पूछिए और लगाते जाएगी, तब आपके गलती नहीं होगी, हाँ अगर डारेक्ट आप, क्योंकि अभी आपके पैसे इतने अच्छे नहीं है, तब आप डारेक्ट मत करिए, थोड़ा time देगिए, तो आप जल्दी से जल्दी करने की कोशिश कीजए, क्योंकि आपका जो competition है, वो ओके, बुट बट बाई